ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। कहते हैं इंसानियत सबसे बड़ा मज़हब है, किसी को सहारा देना सबसे बड़ी नेकी है। कुछ लोग होते हैं जो दूसरों की तकलीफ को अपनी समझकर उसे अपनाने की कोशिश करते हैं। इसी तरह का वाकिया वरधाप्पा गल्ली खसबाग में देखने को मिला। एक बुजुर्ग खातून जिसका नाम यल्लववा है, लगभग उम्र नब्बे साल की है, उसके घर वालों ने घर से उसे बाहर निकाला। वाज़ेह है कि जब मूसलाधार बारिश हुई थी उस वक्त उसे घर से बाहर निकाला। उम्र रसीदा बुढ़िया जो ठीक से चल भी नहीं सकती, इसे बीबीजान सलीम जलाल जो एक सामाजिक खिदमतगार भी है, उन्होंने अपने घर में पनाह दी। जब हमने यल्लववा से गुफ्तगू फरमाई तो रोते हुए दास्तान सुनाई और कहा कि पलट कर मैं अपने उस घर में नहीं जाऊंगी, मुझे वो लोग मार देंगे, ऐसा भी उनका कहना है। जब हमने उनके घर वालों से राब्ता किया तो यल्लववा के नवासे शिवू ने फ़ोन के ज़रिए कहा कि बुढ़िया गलत कह रही है, हम इसे फिर घर में लेने के लिए तैयार हैं। बीबीजान जलाल का कहना है कि हम खिदमत करने के लिए तैयार हैं। यल्लववा कहती है कि मूसलाधार बारिश में मुझे घर से बाहर निकाला गया, ऐसे वक्त में मुझे बीबीजान जलाल ने सहारा दिया, लिहाजा मैं मरूंगी तो इसी घर में। बीबीजान जलाल ने इससे पहले भी शांता पाटिल नाम के एक उम्र रसीदा बुजुर्ग खातून को भी अपने घर में पनाह दी थी। इसी तरह से उसे भी उसकी औलाद ने घर से बाहर निकाला था और तकरीबन एक महीना इसकी देखभाल भी बीबी जान ने की थी। उन्होंने कहा और ITTEHAD NEWS को बताया कि इंसानियत सबसे बड़ा मज़हब है और किसी धर्म ज़ात पात का फ़र्क किए बिना खिदमत करने से मुझे सुकून मिलता है। इनके घर वालों का इल्ज़ाम है कि बुढ़िया के पास कुछ पैसे जेवरात हैं। बीबीजान कहती है कि तमाम इसके रुपये जेवरात, इसकी जायदाद जो भी है, इसे इन्हीं के समाज के लोग किसी आश्रम में दान करे या खैरात में दे दे, किसी बुढ़ापा घर को दे दे, इसकी खिदमत करूंगी, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है, इसके बदले में मुझे कुछ नहीं चाहिए। बीबीजान जलाल के इस इंसानियत के जज्बे को देखकर लोग काफ़ी मुतासिर हुए। ये एक ऐसा दौर है जहाँ छोटी सी बात पर भी हिंदू मुस्लिम किया जाता है। ऐसे वक्त में नब्बे साल की बुजुर्ग खातून यल्लववा को अपने घर में पनाह देना वाकई सराहनीय है। वो उम्मीद करते हैं कि इस जैसा इंसानियत का पैगाम हम सबको मिलकर देना है, जहां पर नफ़रत का एक घिनौना खेल समाज में खेला जा रहा है, इसे कहीं तो ऐसे मामलात से, ऐसे वारदात से ही ख़त्म किया जा सकता है। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।
ವರ್ಷದಾಗ ನಾಲ್ಕು ಬಾರಿ ಹೊರಗೆ ಹಾಕಾರಿ. ಆಜು ಬಾಜು ಹೋದ್ರೆ ಅಲ್ಲಿ ಯಾಕೆ ಹೊಕ್ಕಿ ಇಲ್ಲಿ ಯಾಕೆ ಹೊಕ್ಕಿ ಅಂತ ಬಾಬ್ಯಾ ಬಡಿಯಾಕ ಬರ್ತಾನೆ. ಅವ್ನ ಮಾತು ಕೇಳಿ ಜಿಗ್ಜಾಡಿ ನನ್ಗೆ ಒಮ್ಮೆ ಕಾಡ್ಮರಿಗಿಲಿ ಬಡ್ದಾವ, ಒಮ್ಮೆ ಉಳ್ಳಾಡಿಸಿ ಬಡ್ದಾಳ.
ಈಗ ಮೂರು ವರ್ಷದಾಗ ನಂಗೆ ನಾಲ್ಕು ವರ್ಷದಾಗ ನಂಗೆ ತ್ರಾಸು ಭಾಳ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಇಲ್ಲಿ ಆಜು ಬಾಜು ಮಂದಿ ಕರೆದ್ರು ಸದೇ ಅವ್ರು ಯಾಕೆ ಇಟ್ಕೊಂಡ್ರು ಅಲ್ಲಿ ಯಾಕೆ ಇಟ್ಕೊಂಡ್ರು ಅವ್ರ ಮೇಲೆ ಜಗಳ ಮಾಡೋದು. ಮತ್ತು ಈ ಪರಾನಿ ಈಕೆ ನನ್ಗೆ ಮೂರು ವರ್ಷ ಆತಾಕಿ ನಂಗೆ ನಾನು ಜೋಪಾನ ಮಾಡತ್ತ. ಚಹಾ ಕೊಡ್ತಾರು, ಎಲ್ಲ ಊಟ ಕೊಡ್ತಾರು, ನನ್ನ ಅರ್ವಿ ಹಾಕಾರು, ಜಳಕ ಕೊಡ್ತಾರು. ನನಗೇನು ಪಾರ್ಮಲಿ ಇಲ್ಲಿ. ಅಲ್ಲಿ ಮಾತ್ರ ನಾವು ಹೋಗೋದಿಲ್ಲ. ಇವ್ರ ಮನ್ಯಾಗನ ಸಾಯ್ತೇನೆ ನಾ, ಸತ್ತರ ಇವ್ರ ಮನ್ಯಾಗನ ಸಾಯ್ತೇನೆ, ಬೇರೆ ಕಡೆ ಎಲ್ಲಿ ಸಾಯೋದಿಲ್ಲ. ಆಶ್ರಮದಾಗೂ ಇಲ್ಲ, ಎಲ್ಲೂ ಇಲ್ಲ. ಆಕಿ ಮನೆಗೆ ಮಾತ್ರ ಆಕಿ ಬಾಗಲ್ಕ್ ಹೋಗೋದಿಲ್ಲ ನಾವು. ಎಲ್ಲಿ ಹೋಗಾಕ ಇಲ್ಲದಕ್ಕೂ ಇವ್ರು ನಾವು. ಹ್ಞೂ ಇದೇ ತ್ರಾಸ ಐತಿ ಪಾಪ. ಮೂರು ದಿನ ಆತು ಮೂರು ಕೋಲೆ ಕೊಟ್ಟ ಮಲ್ಕೋಕ, ಊಟ ಕೊಡಾತ, ಚಹಾ ಕೊಡಾಕತ್ತ, ಎಲ್ಲ ಕೊಡಾತ.
अज्जी को मैं रख ले सकती हूँ, लेकिन आजू बाजू ले कुछ भी तकरार नहीं आना और वो बुड्ढी बुड्ढी को कुछ भी तकलीफ नहीं देना उन्होंने। आजू बाजू वाले होंगे, उसकी बेटी होंगे, उसका जवाई होंगे, कोई भी तकलीफ नहीं देना, ऐसा ये कर रही हूँ मैं। मेरे पास रख के लेती हूँ, उसे खाना खिलाती हूँ, रखती हूँ। उसे कुछ भी हुआ तो जिम्मेदारी सब लोग रहना चाहिए। कुछ मेरे को प्रॉब्लम नहीं होना, उसे संभालती हूँ मैं। पहले भी एक अज्जी को रख चुकी हूँ, दो महीने रखी हूँ, उसको संभाली हूँ। पहले से उसको तीन साल से पाप तकलीफ है, वो उसको दवा खाने को लेके जाने का, ये करने का, कुछ भी हुआ तो सब हम लोग देखते रहते। उसका कुछ भी है वो अपने वो दे सकती है, हमारा हमारे ऊपर कुछ नहीं आ आना चाहिए। उसका क्या भी रहा तो भी वो उसके बच्चे को या बेटी को दे के आ सकती है वो। रात के बरसात के टाइम में उसे बाहर डाले तो वो क्या करने वाली बुढ़ी, इसलिए मैं सोच के उसे लेके आई घर पे। देखो उसके हालत बहुत ख़राब है, बोले तो उसको चलने फिरने भी नहीं आता, ऐसा घस घस के जाती है वो, हैंडीकैप है। वैसे हालत में उसको बाहर निकाले तो वो क्या करने वाली बोलो, भी साथ देना ही पड़ेगा। इसलिए मैं वो सोच के मैं इंसान, ये हिंदू मुस्लिम कुछ नहीं देखी, मैं बस इंसान को देख के साथ दी हूँ। आजू बाजू रहते बोले तो सबको साथ देना चाहिए, हमारा मजहब हमें यही सिखाता है। अभी उसको सुनना है, पैसे है, ऐसा कुछ भी अपवाद नहीं उठाना। हाँ, हमें ली बोल के उठाना नहीं वो।
ಈಗ ಅವ್ರಿಗೆ ಇವ್ರು ನೋಡ್ಕೋತೇವೆ ಅನ್ನತ್ತಾರು ಇವ್ರು ಚಲೋ ತಂಗಿ ಆಕೆ ಅಜ್ಜಿಗೂ ಇಲ್ಲಿ ಇರೋ ಮನಸ್ಸು ಐತಿ.